Chandigarh में करीब पैंतीस साल पुराने एक मामले में चंडीगढ़ पुलिस की पीओ और सम्मन सेल को सफलता हासिल हुई है। एक पीओ को काबू किया गया है। हालांकि टेररिज्म से जुड़ा ये मामला था जिसको लेकर पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है। कई कई समय से, लंबे समय से पुलिस इस पर काम कर रही थी, लेकिन अब जाकर जो आरोपी है उसको काबू कर लिया गया। सीनियर ऑफिसर हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सुनील सर, क्योंकि ये मामला टेररिज्म से जुड़ा हुआ है, अब जाकर करीब पैंतीस साल बहुत लंबा समय होता है, इसको काबू किया गया है। पूरा मामला क्या था, तो इन्वेस्टिगेशन में क्या क्या चीजें आई?
ये देखिए, ये विजय कुमार नाम का आदमी है जो पीछे फर्रुखाबाद यूपी का रहने वाला था। नब्बे में पुलिस स्टेशन इकतीस चंडीगढ़ में एक आर्म्स एक्ट और टाडा का मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें इसको अरेस्ट किया था हमारी पार्टी ने, हमारी टीम ने। उसके बाद इसको कोर्ट में पेश किया गया था। कोर्ट से इसकी नब्बे को अरेस्ट करने के बाद इक्यानवे में बेल हो गई थी। उसके बाद ये कोर्ट में पेश नहीं हुआ, ये पीछे चला गया अपने गाँव में।
ओके
वहाँ एक शमीम खान नाम का व्यक्ति है जो अवैध हथियारों को डील करता था और देश के अलग अलग हिस्सों में उसकी सप्लाई करता था।
ओके
और इसने इंटेरोगेशन में यह भी बताया कि जो शमीम खान था उसके मुख्तार अंसारी के साथ भी तल्लुकात थे,
ओके कुछ रिलेशन थे,
कुछ रिलेशन थे। तो इसके ऊपर हमारी पीओ एंड समन सेल की टीम काफ़ी देर से काम कर रही थी और कई बार जाके रातों को वहां रहे हैं। और इसको पिछली रात फिर हमारी टीम ने जाके पीओ एंड समन सेल की टीम ने ईंटों के भट्ठे के पास से इसको अरेस्ट किया, उसको अरेस्ट करके लेके आए।
ओके सर, अभी तक इन्वेस्टिगेशन में आया है कि पैंतीस साल ये कैसे रहा, नाम बदल कर रहा या भेष बदल के रहा, ये कहां कहां रहा?
ये सबसे पहले तो छः सात साल वो जो शमीम खान नाम का व्यक्ति था उसके पास रहा।
ओके
उसके बाद इसको पता चला कि शमीम खान को लोकल पुलिस ने किसी केस में अरेस्ट कर लिया। उसके बाद वहां से ये भाग गया।
ठीक है,
उसके बाद ये आके फरीदाबाद, इसने फरीदाबाद सहतपुर नाम के गांव में इसने अपनी शरण ले ली। वहां अपने बच्चों के साथ, अब इसकी शादी हो गई है, वहां रह रहा है।
ओके
पहले जब इसको अरेस्ट किया था उस टाइम अनमैरिड था, बीस इक्कीस साल का था।
ठीक है। तो सर, अभी तक इन्वेस्टिगेशन में आया कि ये काम कर रहा था, कहीं जॉब करता था, ये किस तरह से ये बिजनेस शुरू हुआ?
नहीं, ये आजकल इसका जो काम था, इसने ये कहता है कि छोड़ दिया, अभी इन्वेस्टिगेशन तो चल रही है, पर ये जो आटा चक्की, तेल चक्की, मसाला चक्की वगैरह का आ, ये काम करता था, उसको ठीक करने का, और जिसको फिटर कहते हैं, आजकल उसका काम करता था।
जी जी ठीक है। सुनिए सर, किस तरह से पुलिस की टीम ने काम किया, क्योंकि जैसे आपने बताया कि काफी मेहनत की है, पॉइंट टू पॉइंट इन्वेस्टिगेशन कर तक उस तक कैसे पहुंची पुलिस?
उस तक पुलिस को पता था हल्का सा पहले इन्वेस्टि दौरान इन्वेस्टिगेशन और पूछ सर्च में, मतलब हमारी टेक, हाँ हाँ ह्यूमन इंटेलिजेंस से आ, इनको पता था कि वहाँ बंदा मिल जाएगा।
टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस।
हमारे पहले ही पीओ एंड समन सेल के बंदे वहां जाके मुलाजिम रहे हैं, इनकी सर्च करते रहे हैं।
ओके,
पर जो लास्ट सफलता है ये पिछली रात हमारे मुलाजिमों को सफलता मिली है, तो इसको अरेस्ट करके लेके आए।
क्योंकि सर पहले भी पीओ सम्मन सेल ने पैंतीस चालीस साल पुराने केसेस सॉर्ट आउट किए और ये भी कह सकते हैं कि एक बड़ी सफलता है और टाडा से जुड़ा ये मामला है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आर्म्स एक्ट और टाडा पे जुड़ा हुआ मामला है। ऐसे मामलों में हमारे इंस्पेक्टर साहब के पास और भी फाइलें हैं, उसके ऊपर काम चल रहा है, तो हो सकता है कि मतलब और भी कोई जल्दी मतलब सफलता मिले।
जी बिल्कुल। तो बिल्कुल जैसे सर ने बताया कि काफ़ी सर्च किए गए, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन की गई, वहां जाकर रहे जो पुलिस मुलाजिम हैं उन्होंने भेष बदलकर वहां पर रहकर काम करने का वो भी किया और फाइनली अब जाके जो आरोपी है उसको काबू कर लिया गया है। और ये टाडा से जुड़ा उन्नीस सौ नब्बे का ये मामला है और इसमें उस केस में ये आरोपी था, जिस पर हालांकि जैसे सर ने बताया कि किस तरह से ये शमीम खान के संपर्क में था। शमीम खान जो असला सप्लाई करता था, मुख्तार अंसारी के साथ भी उसके रिलेशंस आए, उनके साथ इसके संबंध थे और अब जाकर ये चंडीगढ़ पुलिस की पीओ और सम्मन सेल ने गिरफ्तार किया है। पूछताछ में और भी कई खुलासे इसमें सामने आ रहे हैं, जिसको लेकर पुलिस आगे भी इसका खुलासा करेगी। चंडीगढ़ से कैमरामैन विनोद कुमार के साथ मनोज राठी, news eighteen Punjab.